36 गड के मुक्रिमंटरी भूपिश बखील दे नर्वा विकास योशना की समीक्षा की और कहा कि वैग्जानिक पदती से नर्वा का विकास किया जाए जिससे ग्रामीडों का भी इसमें जुडाव हो इसके साथ ही बांधों और फूर जल सरचनाओं में अनिवारे रूप से डिसल्टिंग की जाए आपको बता दे कि इस योशना से पर्यावरन और वन्दे प्राणियों के सरक्षन और वनों के विकास को बढ़ावा मिलेगा